नमस्कार दोस्तों, आप सभी का jyotish urja में बहुत स्वागत है। आप लोगों ने Morpankh के बारे में तो सुना ही होगा। हमारे हिंदू धर्म में Morpankh बहुत ही लोकप्रिय है। कोई भी पवित्र काम करना हो, कोई पूजा पाठ, कोई रीति रिवाज, तो Morpankh उसमें शामिल होता ही है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारे भगवान श्री कृष्ण ने Morpankh को अपने सर के ताज पर जगह दी थी और सर पर उसी को जगह दी जाती है जो पूजनीय होता है। हमारे पुरातन समय में Morpankh का इस्तेमाल कलम के रूप में किया जाता था। हमारे ऋषि मुनियों द्वारा लिखे गए ग्रंथों में Morpankh की कलम का ही इस्तेमाल किया गया है। इसे विद्या की देवी सरस्वती का वाहन भी माना जाता है, इसलिए इसे किताबों में रखना भी शुभ माना गया है। बौद्ध धर्म में भी Morpankh को बहुत मान्यता दी गई है। उनका मानना है कि मोर खुले विचारों का प्रतीक है, क्योंकि मोर हमेशा पंखों को फैलाकर प्रकृति का स्वागत करता है, इसलिए वो एक सकारात्मक मानसिकता का प्रतीक माना जाता है। यहाँ मैं आपको एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात बताने वाली हूँ जो आप शायद नहीं जानते होंगे और ना ही आपने कहीं सुनी होगी। मोर जो है वो सांपों को खाता है और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सांप राहु और केतु से संबंध रखते हैं। सांप का जो सिर है वो राहु का है और उसकी पूंछ केतु ग्रह से संबंधित है। और ज्योतिष में जो ग्रह इन दोनों ग्रहों को शांत कर सकता है वो मंगल का रूप है, इसीलिए मोर को मंगल की संज्ञा दी गई है। और हमारे धर्म में तो वैसे भी Morpankh को मंगलकारी ही माना जाता है, इसलिए कहा जाता है कि Morpankh को घर में रखने से राहु केतु जनित ग्रहों के दुष्प्रभावों से मुक्ति मिलती है और वहीं छिपकली, सांप जैसे जानवर भी घर में प्रवेश नहीं कर पाते। Morpankh को इतना प्रचलित क्यों माना जाता है हमारे हिंदू धर्म में, इसके लिए एक कथा प्रचलित है। भगवान शिव ने माँ पार्वती को पक्षी शास्त्र में मोर के महत्व के बारे में बताया है। प्राचीन काल में संध्या नाम का एक असुर हुआ करता था। यह बहुत ही शक्तिशाली और तपस्वी असुर था। गुरु शुक्राचार्य के कारण संध्या देवताओं का शत्रु बन गया। संध्या असुर ने कठोर तप कर शिवजी और ब्रह्मा को प्रसन्न कर लिया था। ब्रह्मा जी और शिवजी प्रसन्न हो गए तो असुर ने कई शक्तियां वरदान के रूप में ले ली। शक्तियों के कारण संध्या बहुत शक्तिशाली हो गया। शक्तिशाली संध्या भगवान विष्णु के भक्तों को ही सताने लगा। असुर ने स्वर्ग पर भी अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया, देवताओं को बंदी बना लिया। जब किसी भी तरह देवता संध्या को जीत नहीं पाए तो उन्होंने एक योजना बनाई। योजना में सभी देवी देवता, सभी नौ ग्रह एक मोर के पंखों में विराजित हो गए। अब वह मोर बहुत शक्तिशाली मोर बन गया। मोर ने विशाल रूप धारण किया, संध्या असुर का वध किया। तभी से मोर को बहुत ही पूजनीय और पवित्र माना जाने लगा।
दोस्तों, आज मैं यहाँ मोर पंख का बहुत ही सरल सा आपको एक उपाय बताने जा रही हूँ, जिससे आप मोर पंख के द्वारा किसी भी व्यक्ति की नज़र को आराम से ठीक कर सकते हैं। नज़र लगना एक आम बात है, नज़र किसी की भी लग सकती है, चाहे कोई नज़दीकी ही हो। बच्चों में तो अक्सर इसके प्रभाव देखे जा सकते हैं, इसलिए नज़र दोष से बचने के लिए कई उपाय किए जाते हैं, जिसमें नमक मिर्ची का बहुत उपयोग होता है, परंतु ये कोई परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है। इसका अगर आपने परमानेंट सॉल्यूशन करना है तो आप इस उपाय को कर सकते हैं जो मैं यहाँ बता रही हूँ। आपने ये उपाय मंगलवार को करना है। इसमें आप एक मोर पंख लेकर आएँ। अगर मोर का पंख असली हो, यानी आप ये जानते हो कि आपके सामने ही गिरा है या आपको कहीं से गिरा हुआ मिला है, तो बहुत ही अच्छा है। आपने मंगलवार को मोर पंख के बीच जो चंद्राकार होता है, यानी चंद्र के जैसी जो आकृति होती है, उसे काट कर निकाल लें। फिर उसे एक तावीज़ ले लें, चांदी का तावीज़ हो तो बहुत अच्छा है। आप उसमें उस चंद्राकार आकृति को भर दें और उसके बाद उस तावीज़ को उस व्यक्ति को पहना दें जिस व्यक्ति को नज़र लगी है। आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों में उसकी नज़र लगी जो है वो उतर जाएगी। और अगर किसी को नज़र नहीं भी लगी तो इस तावीज़ को आप प्रिकॉशन के लिए पहन सकते हैं, यानी बचाव के लिए। तो चलिए दोस्तों, मोर पंख से रिलेटेड और भी बहुत सारे ऐसे उपाय हैं जो हम कर सकते हैं और बहुत ही आसान हैं, जो मैं आपसे अगली वीडियो में शेयर करती रहूँगी। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.